हेलो दोस्तों, welcome to road to IIT और ये हमारा Integration चैप्टर का आठवां लेक्चर है। और लास्ट टाइम हमने Partial Fraction जो मेथड है वो मेथड हमने स्टार्ट कर दी थी, उसके ऊपर जो फॉर्मूलाज है वो हमने देखे थे और डिपेंड ऑन that formula दो या तीन न्यूमेरिकल भी हमने सॉल्व किए थे और एक न्यूमेरिकल मैंने आप लोगों को होमवर्क में दिया था और आपको बताया भी था कि you have to follow this formula to solve that question particularly, ठीक है। तो I hope सबने सॉल्व किया होगा और Comment में मुझे बताया होगा कि आपका आंसर आया है या नहीं, ठीक है। पहले आज हम वो क्वेश्चन देखेंगे और थोड़ा और आगे Partial Fraction में ही देखेंगे। इसके बाद एक और लेक्चर लूंगा, सो दो लेक्चर में मतलब टोटल तीन लेक्चर हम Partial Fraction पे हो जाएंगे। उसके बाद हमारा हो जाएगा Integration बाय पार्ट्स के ऊपर थोड़े लेक्चर हो गए और फिर हम सीधा प्रीवियस ईयर JEE के जो बहुत अच्छे क्वेश्चन है उस पर हम अटैक करेंगे और काफ़ी videos उस पर करेंगे, ठीक है। सो, आगे बढ़ने से पहले अगेन मैं बता देता हूँ, this is our email address roadtoiit12@gmail.com। अगर आपका कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो आप यहाँ पे हमें ईमेल कर सकते हैं, आप हमें यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। uh, एक और चीज़ आगे बढ़ने से पहले कि जैसे कि आप लोगों ने uh, देखा होगा करंटली मेरे वीडियोस में आज काफ़ी पाँच से छः वीडियो हम लोगों ने पोस्ट किए हैं। आज जो हमारे एचआरडी मिनिस्टर थे मिस्टर राकेश रमेश पोखरियाल, वो आए थे ऑनलाइन फेसबुक और ट्विटर पे बारह बजे और उन्होंने आज अनाउंस किए कि JEE की डेट हो जाएगी अब शिफ्ट हो गई है अठारह जुलाई टू ट्वेंटी थर्ड जुलाई, ठीक है। आ, ये डेट अभी उन लोगों ने अनाउंस की है, ठीक है। तो it's not sure कि यही डेट होगी अकॉर्डिंग टू मी, क्योंकि अभी कोरोना का कुछ, कोरोना वायरस का कोई कंप्लीट इलाज नहीं आया है, तो एक साथ नौ से दस लाख लोगों को आ, इस डेट में भी अकोमोडेट कर पाना, ट्रांसफर करना एक स्टेट से दूसरे स्टेट, क्योंकि सबका सेंटर डिफरेंट डिफरेंट जगह पे होता है, तो अकॉर्डिंग टू मी ये डेट चेंज होने के भी चांसेस है। तो हमें क्या करना है, हमें एक ही चीज़ करनी है, हमें प्रिपरेशन ऑन रखनी है, ठीक है। हमारे हाथ में नहीं है कि हम कब एग्जाम होगा कब नहीं होगा, हमारे हाथ में एक ही चीज़ है कि हम प्रिपरेशन स्टार्ट रखें और हम वही करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और लास्ट टाइम जो मैंने क्वेश्चन दिया था वो पहले आज हम सॉल्व करते हैं, ठीक है। Okay okay okay, so this is the question. ये क्वेश्चन मैंने आपको लास्ट टाइम दिया था होमवर्क में, ठीक है। और मैंने आपको बताया अभी था, देखिए यहाँ पे ऊपर एक फंक्शन है न्यूमरेटर में, डिनोमिनेटर में क्या है, लीनियर फंक्शन भी है और ये भी लीनियर फंक्शन है क्योंकि यहाँ पे भी पावर वन है, ठीक है, लेकिन स्क्वायर है मतलब वो रिपीट हो रहा है, that means linear function plus repeated linear function, ठीक है। तो इसके लिए फॉर्मूला क्या था वो भी मैंने आपको बताया था। आ, हमारा थर्ड नंबर का फॉर्मूला जो था ये लिस्ट में, this formula n x upon a x plus b into c x plus d whole square, मतलब लीनियर प्लस रिपीटेड लीनियर, ठीक है। तो उसके लिए इस टाइप से हम फॉर्मूला यूज करते थे और वही फॉर्मूला से आज हम ये सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं। पहले मैं इसका Partial Fraction से सिंप्लीफिकेशन दे देता हूँ, फिर डायरेक्ट Integration कर दूंगा, ठीक है। तो हम लिखते थे कि three x minus two divided by x plus one का whole square into x plus three, उसे हम लिख सकते हैं।
a upon x plus three, क्योंकि ये सिंगल है, ठीक है, जो सिंगल लीनियर है वो पहले आ जाएगा a into x plus three plus b लिखने के बाद जो रिपीटेड हो रहा है वो आ जाएगा एक्स प्लस वन, ठीक है, और फिर प्लस लिखने के बाद क्या आएगा आप मुझे बताइए, प्लस लिखने के बाद आएगा सी एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, ठीक है। ये क्या हो गया, ये हमने क्या किया है, पहले सिंगल रिपीटेड, फिर जो आ, दो बार रिपीट हो रहा है वो विथ पावर वन और फिर पावर टू, इसी तरह से हमें फॉर्मूला अप्लाई करना है। अगर यहाँ पे क्यूब होता तो मैं plus d x plus one cube भी लिखता है, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसका एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा, ध्यान से देखिएगा, थ्री एक्स माइनस टू हो जाएगा ये तो पहली चीज, और यहाँ पे हो जाएगा a, if we multiply here then x plus one का होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, ये प्लस यहाँ पे हो जाएगा b into x plus one into x plus three. ध्यान से देखिएगा एलसीएम क्या लिया है मैंने, यही एलसीएम लेना है, x plus one into x plus three. तो अगर यहाँ पे एक्स प्लस वन का whole square into x plus three multiply होगा तो एक एक्स प्लस वन कैंसिल होगा और एक्स प्लस थ्री बचेगा, ठीक है। तो सो हमारे पास ये आ जाएगा अल्टीमेटली, और प्लस आ जाएगा लास्ट में c into x plus three. I hope यहाँ तक सबको समझ में आया होगा, ठीक है। अब क्या कर सकते हैं हम, अब हमें पता है, अब मुझे पता है कि यहाँ पे हमें ए बी सी की वैल्यू फाइंड करनी है, सॉल्व करना है, ठीक है। तो अब सॉल्व करने की बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट मेथड है, आप कौन सी मेथड से सॉल्व करना चाहते हो दैट डिपेंड्स ऑन यू, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए, मुझे ये पता है पहली चीज कि अगर मैं x is equal to minus one रखूंगा और x is equal to minus three रखूंगा, ये दो वैल्यू पे आ, ये फंक्शन डिनोमिनेटर जीरो हो रहा है, ठीक है। तो मैं पहले माइनस वन रखता हूँ, माइनस वन रखने पे क्या होगा, देखिए यहाँ पे माइनस वन रखूंगा तो minus three minus two that is minus five is equal to ये zero, this term zero, this term zero, और यहाँ पे क्या आएगा minus one plus three that means two, तो c into two that means implies के c is equal to minus five by two, ठीक है। एक चीज हमें मिल गई, c is equal to minus five by two, ठीक है। आई होप यहाँ तक सबको समझ में आया होगा। इसी तरह से अगर मैं रखता हूँ माइनस थ्री, देखिएगा माइनस थ्री रखता हूँ तो क्या होगा, माइनस थ्री रखने पे ये हो जाएगा माइनस थ्री माइनस इलेवन, ठीक है, इज इक्वल टू यहाँ पे माइनस थ्री रखूंगा तो क्या होगा, minus three plus one that is minus two, minus two का स्क्वायर दैट इज फोर, तो फोर ए प्लस यहाँ पे हो जाएगा बी इंटू, देखिए यहाँ पे माइनस थ्री रखने पे ये पूरा हो जाएगा जीरो, प्लस ये भी हो जाएगा जीरो, इंप्लाइज के मुझे मिल गया a is equal to minus eleven by four, ठीक है। ये एक और वैल्यू मुझे यहाँ पे मिल गई है, ठीक है। अब मुझे ए और सी तो मिल गया, सिर्फ आ, ये जो हमारी आगे वाली शॉर्टकट मेथड थी जैसे हम करते थे कि सिर्फ आ, जिस जहां पे डिनोमिनेटर जीरो हो रहा है वो वैल्यू रखने से मुझे ए और आ, सी मिल गया है, ठीक है। अब आपके पास दो ऑप्शन है, और वो दो ऑप्शन क्या है पता है, वो दो ऑप्शन ये है कि आप क्या कर सकते हैं कि आ, इसको यहाँ पे ए की वैल्यू पुट कर दे, यहाँ पे सी की वैल्यू पुट कर दे और फिर इसको सिंप्लीफाई करे, वो हो जाएगा भैया चार पांच स्टेप, और आपका आंसर सही आएगा या नहीं उसके भी हमें गारंटी नहीं।
एक और ऑप्शन है मेरे पास, एंड दैट ऑप्शन इज कि हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे, let us assume a value of x, anything whatever you want. और हमारे, हमको पता है कि सबसे इजी वैल्यू जो हम अज्यूम कर सकते हैं वो है x is equal to zero. ध्यान से देखिएगा, ठीक है, मैं x is equal to zero assume करता हूँ। क्यों मैंने ऐसा किया है? क्योंकि ये इक्वेशन है, वन टाइप ऑफ इक्वेशन, तो अगर ये दो इक्वल है तो यहाँ पे और यहाँ पे x की वैल्यू में ये सेटिस्फाई होना चाहिए। अब देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जीरो रखता हूँ तो ये हो जाएगा माइनस टू, ठीक है। जीरो रखने पे क्या आ रहा है वो दिखा रहा हूं मैं, minus two is equal to यहाँ पे जीरो तो वन स्क्वायर मतलब ए आ गया यहाँ पे, फिर प्लस यहाँ पे जीरो जीरो तो three into one that is three, three B आ जाएगा, और यहाँ पे प्लस लिखने के बाद थ्री इंटू सी आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जीरो रखूंगा थ्री इंटू सी आ जाएगा, ठीक है, ओके ओके। अब देखिए अब ये एकदम सिंप्लीफाई हो गया है। अब मुझे ए और सी की वैल्यू पता है, डायरेक्ट मुझे बी की वैल्यू मिल जाएगी। यहाँ पे माइनस टू है, ए की वैल्यू क्या है minus eleven by four plus three B, B हमें फाइंड करना है, plus three into minus five by two, ठीक है। और अब यहाँ से मैं सिंप्लीफाई करूंगा थ्री बी के लिए, ठीक है, थ्री बी के लिए मैं सिंप्लीफाई करूंगा तो मुझे आंसर मिल जाएगा। आ, यहाँ पे क्या होगा देखिए, ये हो जाएगा माइनस टू और प्लस इलेवन बाय फोर हो जाएगा सामने। ओके, सो ये हो गया थ्री बी, यहाँ पे three B is equal to ये माइनस टू, ये इलेवन बाय फोर उस साइड जाएगा तो प्लस इलेवन बाय फोर और आ जाएगा प्लस, यहाँ पे हो जाएगा three into that is minus fifteen by two, तो वो उस साइड जाएगा तो प्लस फिफ्टीन बाई टू, ठीक है। तो अब इसका मैं सिंप्लीफिकेशन देता हूँ तो मुझे आंसर मिल जाएगा b is equal to eleven by four, ठीक है। B is equal to मुझे मिल जाएगा इलेवन बाय फोर। बहुत ही ईजी सिंप्लीफिकेशन है, एलसीएम ले लेना तो इलेवन बाय फोर मिल जाएगा। तो हमें ए बी सी मिल गया, देखिए ध्यान से, ए मिल गया हमें माइनस इलेवन बाय फोर, सी मिल गया हमें माइनस फाइव बाई टू और बी मिल गया हमें eleven by four. A B C तीनों की तीनों वैल्यू हमें मिल गई है। अब हम डायरेक्ट Integration पे आ जाएंगे, ठीक है। एक एक पेज और ले लेता हूं मैं। आ, हमारा था a upon x plus three, ठीक है, a upon x plus three plus हमारा था b upon x plus one, b upon x plus one plus हमारा था c upon x plus one whole square, x plus one whole square, ठीक है। आ, और एक्स प्लस थ्री उसके लिए माइनस फाइव बाई टू हमारा आंसर था, ठीक है। सी सॉरी ए की वैल्यू है minus eleven by four, A की वैल्यू है minus eleven by four into one upon x plus three. इसी तरह से बी की वैल्यू क्या आई थी हमारी, बी की वैल्यू आई थी eleven by four, eleven by four into one upon x plus one and then we have plus sorry minus five by two minus we have minus here, just a second, we have minus five by two into one upon x plus one का होल स्क्वायर, ठीक है। ये हमारा हो गया Partial Fraction जो हमने कर दिया है, ठीक है। मतलब हमने लोगों ने अभी तक क्या किया है, three x minus two upon x plus one का whole square into x plus three, ये हमें अल्टीमेटली ये हमें ये टर्म मिल गया है, ठीक है। ये इसका सिंप्लीफिकेशन करने के बाद अगर हम इसका Partial Fraction करते हैं तो हमें we will get the this one, This term we have got till now, ठीक है। आई होप यहाँ तक ईच एंड एवरी वन को सब कुछ क्लियर होगा, ठीक है। अब हमारा टास्क इजी है, अब सीधा हम इसको इंटीग्रेट करेंगे। This integration is equal to this integration, और यहाँ पे प्लस माइनस है और dx सबको मैं कॉमन दे देता हूँ, डायरेक्ट मैं लिख रहा हूँ, ठीक है, एक स्टेप कम लिख रहा हूँ। देखिएगा minus eleven by four common, one upon x plus three d x plus eleven by four into one upon x plus one d x and then minus five by two common integration one upon x plus one whole square d x, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा minus eleven by four log mod x plus three, then plus eleven by four log mod x plus one, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा माइनस फाइव बाई टू, ठीक है, ये x plus one whole raise to minus two, minus minus two हो जाएगा, फिर उसका Integration मतलब x plus whole raise to two minus two plus one that is minus one, तो ये क्या हो जाएगा x plus one whole raise to minus two plus one divided by minus two plus one plus c, ठीक है। तो इसका लास्ट आंसर जो हमारा आएगा वो आएगा, यहाँ पे इलेवन बाय फोर कॉमन ले सकता हूं मैं, log mod x plus one upon x plus three हो जाएगा ये, eleven by four common log subtraction में मतलब लॉग डिवीजन में, यहाँ पे माइनस और ये भी माइनस होगा, माइनस वन होगा तो माइनस माइनस प्लस वन हो जाएगा, फाइव बाई टू, और ये हो जाएगा वन अपॉन एक्स प्लस वन, क्योंकि माइनस वन है तो माइनस वन नीचे आ जाएगा plus c. So this will be my final answer. I hope सबको समझ में आ रहा होगा। और आई होप एक चीज आप लोगों ने नोटिस की होगी कि ये जो Partial Fraction वाली मेथड है उसमें एक ही चीज इंपॉर्टेंट है कि आपका ए बी सी की वैल्यू आ जाए। एक बार आपने ये टास्क कर लिया, आपकी वैल्यूज आ गई, आपका ये Partial Fraction हो गया, फिर Integration तो बहुत रद्दी है, ठीक है। Integration में जरा सा भी दिमाग नहीं लगाना है, सिर्फ बेसिक कैलकुलेशन है। अब आ, ये भी स्टिल ये क्वेश्चंस एग्जाम में कंटिन्यूअसली फ्रिक्वेंटली आते रहते हैं, तो आप पूछेंगे क्यों, तो उसका एक ही बहुत ही सिंपल रीजन ये है कि यहाँ पे जो हम ए बी सी की वैल्यू फाइंड करते हैं, ये जो हमने वैल्यूज फाइंड की है उसमें कई बार बहुत दिक्कत हो जाती है, तो हमें वो दिक्कत नहीं करनी है। अगर एक प्लस माइनस की भी साइन हो गई गलत तो पूरा क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ठीक है, तो हमें ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Okay, so this is also a good question. यहाँ पे देख रहे हैं आप x square upon x square plus one into x square plus four d x, ठीक है। अब कई लोगों को लग रहा होगा कि भैया ये तो क्वाड्रेटिक वाला आ गया है, क्वाड्रेटिक वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, बट गाइस ध्यान से देखिए, यहाँ भी एक्स स्क्वायर है, यहाँ भी एक्स स्क्वायर है और ऊपर भी एक्स स्क्वायर है। क्या यहाँ पे पावर Partial Fraction और इसकी पावर सेम है या डिफरेंट है? सेम है भैया। अगर हमें Partial Fraction तभी यूज करते हैं हम कि जब यहाँ पे न्यूमरेटर में पावर कम हो, ठीक है, तभी इंप्रॉपर फंक्शन कहलाता है ये। इसको हम बहुत ही सिंप्लीफाई कर तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। कैसे करना है, आ, हम क्या करेंगे पता है, हम करेंगे लेट अस जस्ट, मतलब ऐसा टेम्पररी, बहुत ध्यान से समझिएगा, temporary let's assume x square is equal to t.
हमारे पास अजम्पशन के दो तरीके हैं, ठीक है, एक तरीका है और दूसरा तरीका। एक तरीका होता है कि हम रियली में अज्यूम करते हैं, बहुत ध्यान से समझिएगा, एक गलती आपको आ, बहुत बड़ी दिक्कत दिलाएगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आ, आ, हम कभी-कभी अज्यूम करते हैं x square is equal to t and then we put two x d x is equal to d t, और फिर हम पूरा सिंप्लीफाई करने के बाद लास्ट में जो हमारा आंसर आता है टी के टर्म में, टी के टर्म में आंसर आता है, उसमें टी की जगह हम एक्स स्क्वायर पुट करते हैं और आंसर लाते हैं, ठीक है। ये एक तरीका हो गया जो अभी तक हमने देखा है। एक तरीका ये भी होता है, ठीक है, सेकंड तरीका टेम्पररी, जस्ट फॉर ऐसे ही, जस्ट फॉर इजीनेस, इजीनेस हम कर रहे हैं, क्या करेंगे हम x square is equal to t लेंगे। अब आप बोल रहे हो ऐसा क्यों लिख करना है, क्योंकि जस्ट फॉर इजीनेस इसका हमें डेरिवेटिव भी नहीं लिखना है और आ, इससे हमें सॉल्व भी नहीं करना है, सिर्फ सिंप्लीफाई करने के लिए हम ऐसे ले रहे हैं। क्यों, आपको समझाता हूँ। अगर कहीं पे आपको लिख दिया है कि सपोज के सलमान लिखा है, Salman Khan plus two divided by Salman plus four, और नीचे लिख दिया सलमान प्लस सिक्स, ठीक है, ऐसा क्वेश्चन दे दिया और इसका Integration करना है। अब आप सोचिए मुझे पचास बार सलमान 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 लिखना पड़ेगा, तो वो लिखने में बहुत दिक्कत होगा। इससे अच्छा है चलो एक ही काम कर लेते हैं दद्दू, क्या करते हैं कि Salman is equal to t ले लेते हैं। तो टी सिर्फ टेम्पररी लिया है, एज अ क्वेश्चन मैं इसको इंक्लूड नहीं करूंगा, थोड़ा इसका सिंप्लीफाई हो जाएगा t plus two t plus four t plus six करके, फिर चुपचाप टी की जगह सलमान लिख दूंगा और फिर Integration करूंगा, ठीक है। दोनों में डिफरेंस एक ही है, मेजर डिफरेंस क्या है कि इसको लास्ट में, एकदम लास्ट, एट वेरी लास्ट हमें टी के वैल्यू पुट करनी है, we put t is equal to value, ठीक है। और यहां में सेकंड में क्या है, just after simplification, just after simplification हम ये करेंगे, ठीक है, जस्ट आफ्टर सिंप्लीफिकेशन हम ये करेंगे, ठीक है। देखिए एक पेज ले लेता हूं और अभी समझाता हूं आपको। अभी क्या है हमारे पास, x square upon x square plus one into x square plus four. अब देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, अब मैं इसको क्या करता हूं, मैं ले लेता हूं x square is equal to t simplification के लिए, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, t upon t plus one into t plus four. ये हम तभी ले सकते हैं, और यहाँ पे डी टी लिख देता हूँ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। और एक्चुअली Integration में हटा ही देता हूँ, डी टी वी टी लिखूंगा तो आपको दिक्कत होगा, Integration में हटा ही देता हूँ। सिर्फ मैंने फंक्शन लिया है और मैंने फंक्शन को ऐसा लिख दिया है, ठीक है। मैं लिख सकता हूं क्योंकि एक्स स्क्वायर ही है हर जगह, ठीक है। ये तभी करना है, फिर से बता रहा हूं, ये तभी करना है जब ऊपर और नीचे यहाँ पे फ्रैक्शंस में और ऊपर न्यूमरेटर में पावर सेम हो। अगर यहाँ एक्स क्यूब है, यहाँ भी एक्स क्यूब है, यहाँ भी एक्स क्यूब है, तब आप कर सकते हो। लेकिन यहाँ अगर एक्स आ गया और यहाँ एक्स स्क्वायर है, तब आप ये नहीं कर सकते, प्लीज ध्यान रखना ये, ठीक है। अब ये तो भैया मेरा सिंपल तरीका हो गया, ये तो हमने किया हुआ है। This is nothing but, this is nothing but this one, linear factors only, not repeated, just linear factors, ठीक है। और लीनियर फैक्टर सॉल्व करना हमें आता है, कैसे हम सॉल्व करते हैं देखिए।
T upon T plus one into T plus four is equal to हम लिखते हैं a upon T plus one plus b upon T plus four, ठीक है। और फिर हम लिखते हैं इसे a into T plus four, LCM लेते हैं हम, ठीक है, बी टी प्लस वन, ठीक है। और this is equal to nothing but सामने क्या है टी, सामने क्या है टी, ठीक है। और अब हम पता है हमें हमारा सिंपल वे, ये कब जीरो हो रहा है, ये जीरो हो रहा है t is equal to minus one पे and t is equal to minus four पे। अब आपको पता चल रहा होगा कि ये हमने क्यों लिया है, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे x square x square लिख के ही करता ना तो आपको पता चलता कि भैया x square is equal to ये कब जीरो होगा, x x square is equal to minus one पे, तो हमें पता है कि वो जीरो कभी नहीं होने वाला है, ठीक है। लेकिन हाँ, ये सिंप्लीफाई करने का ये यही तरीका है। देखिए अब मैं अगर t is equal to minus one रखता हूँ, ठीक है, तो क्या होगा, देखिए t is equal to minus one, तो minus one is equal to this one will become zero, तो a into minus one plus three, minus one plus three that is क्या हो जाएगा ये minus one plus four that is three, three into a, ठीक है, इंप्लाइज के ए इज इक्वल टू हो जाएगा मेरा माइनस वन बाई थ्री, और मैं रख दूंगा t is equal to minus four, then we will have minus four is equal to ये क्या हो जाएगा माइनस फोर जीरो हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा बी इंटू ये हो जाएगा माइनस थ्री, इंप्लाइज के b is equal to four by three, ठीक है। तो ये मेरा आंसर आ गया, a is equal to minus one by three, b is equal to four by three. अब क्या करूंगा, यहाँ पे पुट करूंगा, कहाँ पे, कहाँ पे, यहाँ पे पुट करूंगा मैं, ठीक है। तो अब देखिए ध्यान से देखिए, एक पेज और लेता हूँ, क्या था a upon t plus one plus b upon t plus four, ठीक है। ए हमारा क्या आया था minus one upon three into t plus one, ठीक है, plus four upon three into t plus four. अब मैं यहाँ पे इसका Integration नहीं करूंगा, ठीक है, यही सब बच्चे दिक्कत कर देते हैं, हमें यहाँ पे Integration नहीं करा, मैंने पहले ही बताया कि हम ऐसे ही एज्यूम किया है मैंने, ठीक है, just for God sake, just for God sake of simplification. तो यहाँ पे मैं अभी t is equal to x square put करूंगा, अगर यहाँ पे Integration नहीं करना है, अभी मैं पुट कर दूंगा t is equal to x square. तो ध्यान से देखिए क्या होगा, माइनस वन बाई थ्री और यहाँ पे ये हो जाएगा one upon x square plus one और plus four by three x square plus four. अगर आप चाहो तो इसका सिंप्लीफिकेशन करो, एलसीएम लो यहाँ पे और ये क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करो, तो आपका आंसर क्या आएगा पता है, यही आएगा। आप एक बार चाहो तो आप चेक कर सकते हो, ठीक है, यही आएगा। और अब इसका मैं सिंप्लीफिकेशन कर सकता हूँ direct, minus one by three common integration one upon x square plus one d x plus four by three common integration one upon x square plus four d x, ठीक है। ये Integration हो जाएगा, हमें पता है, डायरेक्ट लिख दिया है मैंने। और हमें इसका Integration भी पता है, एक्स स्क्वायर प्लस वन क्या होता है वो minus one by three tan inverse of x plus यहाँ पे हो जाएगा one by four by three है, four by three one by a tan inverse x by इसका फॉर्मूला वन बाई ए, ए की जगह है टू, तो ये हो जाएगा टू बाई थ्री हो जाएगा, फोर बाई थ्री तो है इंटू वन बाई ए मतलब वन बाई टू आएगा, टू टू और फोर कैंसिल आउट हो जाएगा, तो two by three tan inverse x by a that is x by two plus c. ये मेरा फाइनल आंसर हो गया, ठीक है। I hope सबको समझ में आया होगा। ये है टेम्पररी अजम्पशन लिया है जस्ट फॉर सिंप्लीफिकेशन। अगर मैंने यहाँ से Integration कर देता ना, मैं देखिए ध्यान से, अगर मैं यहाँ पे Integration कर देता तो यहाँ इसका Integration आता लॉग मोड और पूरा मेरा आंसर गलत हो जाता। और अगर इसका ऑप्शन देता ना तो पहले ऑप्शन में लॉग मोड दिखा होता। ये जस्ट बच्चों को ट्रैप करने के लिए, लेकिन हमें समझना पड़ेगा कि ये क्वाड्रेटिक नहीं है, ये सिर्फ नॉर्मल मेथड है। लेकिन हाँ, यहाँ पे ऊपर और नीचे दोनों स्क्वायर लिया है, ऊपर और नीचे, यहाँ पे देखिए दोनों ऊपर और नीचे दोनों जगह स्क्वायर स्क्वायर दिया है। That is the only reason कि मैं यहाँ पे इसको just for temporary, just for simplification sake मैं इसको अज्यूम कर रहा हूँ। और उसके बाद मैं सिंप्लीफिकेशन के बाद जैसा ही मेरा सिंप्लीफिकेशन खत्म होता है, जैसा ही मैंने Partial Fraction कन्वर्ट कर दिया, तुरंत मैंने t is equal to x square जो मैंने अज्यूम किया था वो मैंने रख दिया, और उसके बाद मैं Integration करूंगा, ठीक है। जबकि जो रेगुलर मेथड है, अगर मैं दिल से अज्यूम कर रहा हूँ, अगर मैं legally as a integration, as a part of integration assume कर रहा हूँ, तो पहले मैं Integration करता हूँ और बाद में पुट करता हूँ। ये डिफरेंस आप सब कुछ, सब ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इस नोट के साथ ये लेक्चर मैं खत्म कर रहा हूँ। और ये एक बहुत ही खूबसूरत क्वेश्चन है, बहुत ही खूबसूरत है, दिखने में बहुत ही गंदा दिख रहा है, ठीक है, फाइव वाई लिखा है, साइन कॉस है, बहुत ही गंदा है, लेकिन आप एक छोटी सी चीज अज्यूम करनी है, आप सोचना वो छोटी सी चीज कौन सी है, ठीक है, एक छोटी सी चीज अज्यूम करनी है और फिर वो अज्यूम करोगे तुरंत आपका दिमाग खुल जाएगा और तुरंत दो मिनट में आंसर आ जाएगा, ठीक है। Partial Fraction ही मेथड है। और तो ये क्वेश्चन हम नेक्स्ट लेक्चर में सॉल्व करेंगे, तो आप ये ले लीजिए एज अ होमवर्क और आप मुझे Comment बताइए कि आपका आंसर आया है या नहीं, ठीक है। Comment मुझे करिएगा कि यस और नो करिएगा, ठीक है। और एक और क्वेश्चन है हमारा, देखिए यहाँ पे ये है क्वाड्रेटिक वाला part, this is nothing but quadratic equation. ये देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर है और यहाँ पे एक्स है, मतलब ये एक्स क्यूब हो गया मल्टीप्लीकेशन में, ठीक है, और ऊपर क्या है, स्क्वायर है, तो ऊपर टू है नीचे थ्री है। तो यहाँ पे अगर यहाँ पे भी टू होता ना तो मैं जो आगे किया वो वाली मेथड से मैं ट्राई कर सकता था, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर भी है एक्स भी है, तो ये क्वाड्रेटिक वाला पार्ट है, तो ये लास्ट हमारा फॉर्मूला होगा फोर्थ थर्ड वन, तो उस पर भी हम नेक्स्ट लेक्चर में ये क्वेश्चन भी देखेंगे, ठीक है। और उसके बाद हम आ, हमारा Partial Fraction का सीरीज खत्म होगा। अगर आगे फ्यूचर में JEE Advance के या JEE Mains के क्वेश्चन में आएगा Partial Fraction, तभी हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। So till then thank you for watching this video, please like share and comment. Comment कर दीजिएगा, कर, करा कीजिए अगर आपको जरा से भी पसंद आ रहा है। अगर जरा से भी डाउट हो तो आप मुझे Comment कर सकते हैं, मैं इस चीज़ पे एक और लेक्चर बना दूंगा, ठीक है। डाउट रख रहना ना चाहिए, ठीक है, तो डाउट रखना ही नहीं है हमें, सो प्लीज़ Comment कर दीजिए और हाँ Like करना बहुत ही ज़रूरी है भैया, Like कर दीजिएगी, ठीक है। So till then thank you.